शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें शिक्षा कर रहे हैं मेरी और देखें पर शिक्षा खत्म हो गए इंतजार समाप तो क्या मैं आ गया हूं और जब मैं आ गया हूं तो अब भूल जाई सारी परिशानिया उन्हें अलग सरक दीजिए और बस ये सोचिए कि मुस्कुराना कैसे हसना कैसे ठाक कैसे लगाने तालि इतनी चलती निति गॉंशेश चली होती जैसे क्लास में टीचर भच्छों करने के लिए तो मालुऊ है तुमारी तरह थाना जब इतना सा था खम हुआरे जितना मुझ बख्त्यक रॉष्णी कर रहा था पार्ड जोब मॉँट्ट्ग रचा उख आए पढ़करता था डेक औ क्लास में टीचर ने पूछा कि खुशी के मारे बेहोश हो गया इसका कोई उधान दो अब लड़के उखड़ा किया बताओ खुशी के मारे बेहोश हो गया इसका उधान दो और एक लड़के को उसके पिता जी ने कहा कि अगर तुझादी के लड़की देखने जा रहा है तो भोले तुछ झूटर दे तो तु ämाग ना फूलते तो एस ही गत काही हूँडा नहीं तु टैंट तीज मार पिल ह्ना ना वर ₹ वन ने में खुंड़аш 3 जवाब खुशी के मारे बेखो जो जाना का serसा थी? क्या उधान bereखों बहुशी के मारे बेखों हो जाने का? फिर्ख के साथ में जमाने बतल गया न, आज फैसलों कि शॉलका तो हीरो हो गया ? टीचर, शीधा खड़ा रहे भाई, है न, हरे या, हीरो है, हीरो है, हीरो बन क्या है, तुम आशन बुझा बनाव, नाम क्या, रजिस्टर में देख लो, कहा रहे तू, स्कूल रिकॉर्ड में देख लो, किसे ज़्यादा प्याल करते हो, मम्मी से या पापा से, मेरे दिल में देख लो, तुमारा दिल का है, अपनी बेची का दिल देख लो, कमाल हो गया है, कमाल ही हो गया है, लेकिन कमाल तो इन लोगों का भी है, ये जो लोग है, बड़ा कमाल के लोग है, तो कि ये अच्छा कहते हैं, अच्छा लिखते हैं, और ये शेमारू टीवी वा भाई वा और मेरा निजी संकल्फ है कि हम नहीं नहीं प्रतभाओं को आपकी समक्ष लेके आएं तस्टत करें ये हैं अमित पॉमर जो कानपूर के हैं हमारे बीज में हम इनका स्वागत करें अमित पॉमर के पास मोहन मुंतजिर हैं ये जो महबत की और इश्क की और प्रेम की बात बिलकुल अलग अंतास से करते हैं और ऐसे करते हैं कि लोगों के दिलों में उतर जाते हम सागर करते हैं और मुंतजिर के पास ये जो बंद कलेगा सूट पहन के जो शांदारसे लग रहे हैं एकदम नीले नीले रंखा अच्छा लग रहा है वैसे तुम है इसा लग रहा है जैसे बस सगाई अभी होने ही वाली है या पस हो ही जाएगी आज इस सूट के चक्कर में यह है दीपक शुकला द्रादन जो भोपाल से हमारे पीच में है तो चलिए सबसे पहले उससे बुलात है आप सभी को नमस्कार और शेले जी मैं कानपूर से हूँ तो आप लोगो कुछ कनपूरिया बात बताता हूं कि कानपूर किस वज़े से फेमस है तो एक कानपूर का विक्ति एक जगह इंटर्व्यू देने कया तो सुनिए का चार पंग्तियों में कि एक कंपनी में चल र अच्छा कि एक कंपनी में चल रहा था एक इंटर्व्यू पता चला कानपूर से भईया जी भी आए हैं और देखते ही बॉस ने सवाल किया भईया जी से कहिए जी आप में क्या-क्या विशेशताय हैं और कौन सी पढ़ाई करी कौन सी है डिगरी ली कौन सा प्रमान पत्र आप साथ लाए हैं कि कौन सी पढ़ाई करी कौन सी है डिगरी ली कौन सा प्रमान पत्र आप साथ लाए हैं तो घुटका को ठूक के जवाब दिया भईया जी ने कनपूरियां साथ कट्टा लेके आए हैं और शेलेश जी यहां पर बहुत सारी महिला सक्टिकांड की बात करते हैं लेकिन महिलाओं को आगे बढ़ाने में और बहुत भेदभा हो रहे हैं क्या भेदभा होता है वह चार पंक्तियों बताता हो कि किस तरह से टिवी में विज्यापनों सुनिये कि क्रीम सोप पाउडर क्रीम सोप पाउडर वा शैंपू का एड हो तो टीवी वाला सुन्दर सी नार दिखलाता है हां सही बारते क्रीम सोप पाउडर वा शैंपू का एड हो तो टीवी वाला सुन्दर सी नार दिखलाता है और बावासीर दाद खाज खुजली की बात हो तो ऐसे विज्यापनों में मर्दली आजाएं अरे बहुत सही गा याद बिल्कुल सही बात है आथ खुजली है तो आद में दिखेगा है की क्रीम सोप पाउडर वा शेंपू का एड हो तो तीवी वाला सुन्दर सी नार दिखलाता है और बावासीर दाद खाज खुजली की बात हो तो ऐसे विज्यापनों में मर्द लिया जाता है और पूरुशों के साथ ये जो हो रहा है भेदभाओ सज मैं कहूं तो अब साहा नहीं जाता है और लड़की हो सीधी तो कहेंगे है ये गाए जैसी लड़का हो सीधा तो वो गधा कहेंगे वाह बहुत बरिया सेले जी अभी कुछ दिन पहले लागडाउन का समय चला था तो इन लड़कियों के साथ एक समस्या आ रही थी ये अपने बॉइफ्रेंड से मिल नहीं पा रही थी तो एक लड़की ने अपनी मा से बहाना किया कि मैं बोले बाबा के मंदिर जा रही हूँ और अपने बॉइफ्रेंड से मिलने चली गई बहाना का रही है और जब लॉट किया है तो उसको बड़ी ग्लान ही हो रही है मैं तुछ से मिलना ही मंदिर जाने के बहान है बिल्कुल तो उसको ग्लान ही क्या हो रही है कि वो मंदिर नहीं जा पाई तो भोले बाबा से माफी मांग रही है माफी कैसे मान रही है कि मुझको माफी दे दो शिव जी मुझको माफी दे दो शिव जी मंदिर पहुच न पाई मैं और बाबा तेरा नाम बताकर बाबू से मिलाई है कि मुझे को माफी दे दो शिव जी मंदिर पहुंच न पाई मैं और बाबा तेरा नाम बता कर बाबू से मिलाई मैं और क्या कह रही कि थोड़ा मां से समय मिला था मेरी भी मजबूरी थी लेकिन बबलू के संग मुवी जानी बहुत जरूरी थी और क्या कह रही कि समय बहुत लगता है बाबा मौल में आने जाने में और बाकी बचा समय भी लग गया पिज्जा बर्गर खाने में और वरना तुम्हें पता है भोले सुबह सवेरे जकती हूँ मंदिर भी जाती हूँ तेरे व्रत भी सारे रखती हूँ और आज हुई है गलती मुझसे जल तक चड़ा न पाई मैं और ब बाबू से मिलाई ते वाँ और अच्छे में बहुत बहुत बढ़ देना चाहता हूं और जहां तर नहीं बात हैं, बाबा तिरा नाम लेके बाबू से मिलाई में, कई बहाने बनाते हैं जैसे जाने के लिए वेलेंटाइन डे पे तो एक ही बहाना है, extra class. और तो कुछ बहाना होता नहीं है. तो एक मा ने अपने बेटे से कहा, कल इतने तेरे सारे दोस्टे एxtra class में गए. तू नहीं गया. दुख्ती रख पहात मत रखो मा. मत रखो, आपको क्या पता है, कि मैं वो स्टूडेंट जिसकी कोई क्लास नहीं है तो जीवन में क्लास होना बड़ा आवश्च्छ जो अगला कभी परे क्लासी बाते करता है और बड़ी महबद से रची बसी लदी बाते करता है अपने अंदाज में करता है और जो तुम कह रहे थे लपको साथ भेदभव हो रहा है वो आएगा और बताएगा कि लवको के साथ भेदभव किस तरह से होना चाहिए मौन मुंत जोर जालियों के साथ बहुत बहुत बदावार शालेज जी कि शालेज जी बहुत लोग ने बहुत कुछ सीखा आज मैं यह सीख के जारा हूं कि आदमी को सब तोड़ देना चाहिए लेकिन अपना वादा नहीं तोड़ना चाहिए एक होता क्या है कि असल मैं यदि हम किसी से प्यार करते हैं अगर वफदार है तो फिर प्यार एक ही बार करना चाहिए जैसा कि यह मेरा दोस्त कह रहा था है लेकिन अगर जिससे प्यार करते हो बेवफा है तो प्यार दूसरी बार भी किया जा सकता है तीसरी बार भी किया जा सकता है मेरा तो नाम भी मोहन है दादा मेरा तो मानना है कि प्यार एक हजार एक सो आट बार किया जा सकता है वाँ चार पंक्तिया देता हूं लड़कों सुनना जिंदगी में कभी मायूस मत होना सुनेगा में दिल के टुकण़ा को फिर से पहाड कर लूँगा तुझे ना दूंगा दो बारा कबार कर लूँगा तु अपनी सोच मेरे बाद तेरा क्या होगा मैं अपना कोई ना कोई जुगाड कर लूँगा चार बंक्ति और नेविद्न करता हूँ कि आखर में लड़कों के साथ होता क्या है है लड़कों कहां तुम गलती करते हो तुम्मारा चुनाओ कहां गलत होता है सुनिए गा अरे मत भागो राजा हो दासी के पीछे मत भागो फूल चुनो तितली के पीछे मत भागो लड़की ढूंडो यार हिरन जैसी कोई अर शेरों तुम मुर्गी के पीछे मत भागो चाहत को जब एद मनानी होती है केवल लड़कों की खुरबानी होती है लड़के दस्तर खौन बिछाते रहते हैं अर लड़की के आगे बिर्यानी होती है लड़की के आगे बिर्यानी होती है चार पंधिया और निवदन करता हूं कभी भी जिन्दगी में जैसे कि इसने का आदा मेरे भाई ने लेकिन कभी भी जिन्दगी में आपको हार नहीं माननी चाहिए है ना ये ये चार पंधिया निवदन करता हूं इसके बाद मैंने भी हार नहीं मानी शलेट जी ये सुनेगा सुनाओ मौन खुदा इतना बता दे हम को जीना है या मर जाए हमारे वास्ते कोई हसीना है या मर जाए किसी के साथ अब तक मैं नहीं भी काहू बारिश में मेरे हिस्से में सावन का महीना है या मर जाए वाँ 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 ये मुकतच जब दीपक दनादर्ण ने अपनी प्रेमिका को या मुकतच सुनाय था तो इनकी प्रेमिका ने इनको जवाब दिया बोले मर जाओ चार पंक्ते और निविदें करता हूँ खुदारी की उसके बार अपना स्थान लेता हूँ चार पंक्तिया खुदारी की कि अगर लड़कियां बहुत अच्छी हैं तो लड़के भी हम बहुत अच्छे हैं किसे कहते हैं खुदारी खफा हो कर दिखाएंगे तुम्हारी जिन्दगी से अब तफा हो कर दिखाएंगे किसे कहते हैं खुदारी खफा हो कर दिखाएंगे तुम्हारी जिन्दगी से अब तफा हो कर दिखाएंगे तुम्हारे जैसी हर लड़की कहेगी बेवफा हम को तुम्हारे जैसी हर लड़की कहेगी बेवफा हमको तुम्हें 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 बड़े हम बेवफा हो करेंगे तुम्हें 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 बड़े हम बेवफा हो करेंगे बहुत थूटे हो जालें नहीं जब दर्द निकल निकल के आरा है ना तुझे तुझे बड़ा बेवफा हम हो कर दिखाएंगे क्या करें भीया लड़कों के जिंदगी ऐसा ही होता है उसके बाद भी ऐसे दात निकालने पड़ते हैं सब कुछ छिन जाने के बाद भी है कुछ नहीं निकल ली वो माने वाली वापस लेकिन टार के निशान देख की घीत काते रहेंगे तु जहां जहां चलेगा मेरा साया साथ होगा अरे जब उसकी काया चली गई तो तुम सायेगा क्या करोगे यार लेकिन जिन्दगे में निराश नहीं होना चाहिए जिन्दगे में एक चीज़ बची रहनी चाहिए और वो है optimism, hope, विश्वास, आशावार जब किसान बीज बोता है तो उसे ये पता नहीं होता कि बारिश होगी या नहीं होगी लेकिन वो बीज बोता है हमारा काम है कर्म किये जाना आशा और विश्वास के साथ और वो उपर बैठा है जो हम सब को देख रहा है आपके विश्वास वो कभी डूटने नहीं देगा हास्ट के हमारे कैसे कभी जिसे वा भाई वा ने पहली बार इंट्रिड्यूस किया प्रस्तुत किया देश पर के सामने और वो चा गया और इसी कली में आज फिर से हमारे बीच में भोबार के दीपक शुक्राइब जर्दाशालिप बहुत बहुत धन्यवाद सर प्रेम की बात चल रही थी तो प्रेम से याद आया के एक जमाना था जब मोबाईल नहीं चलते थे तो प्रेमी प्रेम का एक दूसरे को प्रेम पत्र लिखते थे और एक दौर वो आया कि जब खून से प्रेम पत्र लिखे जाने लगे तो क्या हुआ सुनिएगा लख्ताओं खूर्ण से स्परिफ नहीं कि लकाता था लिखता खूर्ण से कि शाई समझना को ठोड़ते आगे को मेरे एक मित्रिक नवी प्रेम पत्र लखे कै एए और फिर क्या हुआ फ्रेम पत्र लिखता था प्र相信 क्या मैं लिख मा निकाल कर प्रेमे का भी चूमती थी पत्र तो बीमार हुई कहा के मलेरिया है डॉक्टर ने जाच कर सुनके वो बॉखलाई मुझसे वो मिलने आई बोली कैसे खून से लिखा है वो दहाड कर मैंने कहा बीकनेस हो ना जाए मुझे कहीं इसलिए लिखता था मच्छारों को मारता हुई और प्रेम पत्र प्रेम की बात चल लए थी मोहन भाईया मेरे बार में कह रहे थे यूँ आग लगाने की जरूरत पड़ी थी क्या दिल मेरा जलाने की जरूरत पड़ी थी क्या जब प्यार से तूने मुझे इनकार कर दिया जब प्यार से तूने मुझे इनकार कर दिया बीभी को बताने की जरूरत पड़ी थी क्या बहुत बढ़िया दीपाग बहुत अच्छे बच्पन से जवानी का इंतजार किया है हमने भी हसीनों से बहुत प्यार किया है बच्पन से जवानी का इंतजार किया है हमने भी हसीनों से बहुत प्यार किया है जिसको किया प्रपोज वो चांटा लगा गई प्रिसाद समझ के उसे स्वीकार किया है एक बार मैं अपनी पतनी को शॉपिंग कराने ले गाया गोल्ड की शॉप पर उसे अंगूठी दिलाई फिर क्या हुआ पतनी को सोने की अंगूठी जो दिलाई मैंने सेल्स गल से कहा के रेट कम कीजिए पतनी को सोने की अंगूठी जो दिलाई मैंने सेल्स गल से कहा के रेट कम कीजिए सेल्स गल बोली सर आप हैं हमारे खास रेट पे न जाईए यूँ चाय शाय पीजिए आपको ही देखके लगाए मैंने रेट कम तो मैंने कहा थोड़ा और मुझे देख लीजिए आपको ही देखके लगाए मैंने रेट कम मैंने कहा थोड़ा और मुझे देख लीजिए पातनी ने कहाया दी ऐसी कोई बात है तो रखिये ने अंगुठी मुफ्त में ही दी तो यह कवितान संदे रहेंगे तो यह बलुकुर ठीका था हिंदोसानी आदमें आता है तो चिक सब्सक्राइब अज़ को घृत्षा तट है कितने का जिया कितने कदिया अग्यु माल की तो या गदिया डेर से उपया बैग फच्चेटर में दे शीदा 50% थो सुबह सुबह चल लेजा पाचातर चालिश discipline का सुबह सुबह हो क्या चल ले जा wow बीच में बीच में रुले तू फुले तु फ्री में ले जा फिर 2 दे टे जंदगी में एक छी सिंध खुदा फ्री में देता हो है अशी अश्ते रहिए और कहते रहिए वाँ भाई वाँ